Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम बात करेंगे पाँच पैसा डॉट कॉम में अगर आप लोग स्टॉप लॉस और टारगेट लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे वो हम आपको बताएंगे। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. पाँच पैसा डॉट कॉम में अभी तक आपने अपना, अपना अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक का यूज़ करेंगे तो आपको डबल बोनस मिलेगा, ठीक है। और अगर आपको अकाउंट ओपनिंग वीडियोस देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पे आपको डीमेट अकाउंट ओपनिंग वीडियोस मिलेगी, जिसमें आपको पाँच पैसा डॉट कॉम के ऊपर भी वीडियो मिलेगा। आप ये वीडियो देख करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब सिंपल हम पाँच पैसा डॉट कॉम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। आप ट्रेडिंग करें या फिर इन्वेस्टमेंट करें, दोनों में ही सेम मेथड काम करता है टारगेट और स्टॉप लॉस लगाने का, ठीक है। तो हम यहाँ पे कोई स्टॉक की बात कर लेते, सर्च करते हम लोग यहाँ पे, तो इक्विटी हमने सर्च किया और एमआरएफ का शेयर की बात करते फॉर एग्जांपल, ठीक है। तो देखिए एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप लोग एंट्री करते हैं उस टाइम पे आप लोग स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमें यहाँ पे एंट्री करना है तो हमने यहाँ पे क्लिक किया। आ, अब देखिए यहाँ पे हम किस प्राइस में ख़रीदना चाहते वो आप लोग यहाँ पे आ, ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसका स्टार्ट एस आई पी, ये जो आपको आइकॉन दिखता है ना एक्टिवेट का जस्ट ऊपर में आपको दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद कितनी क्वांटिटी बाई करना है वो आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। हम लोग स्टॉप लॉस पे क्लिक करेंगे। स्टॉप लॉस पे क्लिक करने के बाद आपको ट्रिगर्ड ट्रिगर प्राइस पे क्लिक करना है, ठीक है। ट्रिगर प्राइस पे क्लिक करने के बाद जैसे कि इसका एक लाख उनतीस हज़ार छः सौ पचपन रुपये प्राइस चल रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ट्रिगर प्राइस रख लेते हैं कि एक लाख अट्ठाईस हज़ार पे हम लोग इसको सेल करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग डाल लीजिएगा, स्टॉप लॉस प्राइस भी आप लोग यहाँ पे डाल लीजिएगा। हम लोग बफरिंग करके चलेंगे एक अट्ठाईस तो एक अट्ठाईस एक सौ, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपने स्टॉप लॉस लगा दिया। प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपका यहाँ पे जो स्टॉप लॉस रहेगा वो लग जाएगा, ठीक है। अब स्टॉप लॉस तो आप लोग लगा सकते, बट टारगेट कैसे लगाएंगे। अब आपने यहाँ पे एंट्री ले लिया, स्टॉप लॉस लगा दिया। अब आपने एंट्री ले लिया, स्टॉप लॉस लगा दिया, उसके बाद आपका जब पोजीशन चालू रहेगा ना, जैसे यहाँ पे आप लोग पोजीशन पे जाते हैं, आपका जो भी पोजीशन चालू रहता है, ठीक है, आपका जब पोजीशन चालू रहेगा और आप लोग एग्जिट करने जब जाते हैं, ठीक है, तो एग्जिट करने जब जाएंगे ना तो आपको जैसे सेल करने का रहता है, ठीक है, तो आप क्या करना है, सेल करना है आपको, तो आपको एक प्राइस मिलेगा, ठीक है, लाइक आप कितने प्राइस पे इसको सेल करना चाहते तो आपको डाल लेना है कि फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे सोचते हैं कि एक लाख तीस हज़ार पे इसको सेल करना है, तो हमने डाल लिया और प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे। तो हमारा एंट्री के टाइम पे स्टॉप लॉस हमने लगा दिया और जब हमने एंट्री ले लिया हमारा पोजीशन चालू है और एग्जिट के टाइम पे आपने प्राइस अपना सेट कर दिया कि इतने प्राइस पे आपका एग्जिट होना चाहिए, लिमिट आपने लगा दिया तो आपका वो टारगेट लग गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग पाँच पैसा डॉट कॉम में टारगेट और स्टॉप लॉस लगाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।